Hello everyone, welcome to my channel. आज Kalki Avatar के को लेकर सब लोग ये दावा कर रहे हैं कि Kalki Avatar के बारे में उन्होंने बहुत कुछ जान लिया है, लेकिन विष्णु भगवान के दसवें अवतार यानी Kalki Avatar मेरे अकॉर्डिंग आज भी एक बहुत बड़ा रहस्य अपने आप में समेटे हुए हैं। क्या उन्हें जान पाना, उनके कार्यों को जान पाना सिर्फ वेद और पुराण पढ़कर या उनके ज्ञान के आधार पर क्या इतना आसान है? क्या ये संभव है? इतनी जल्दी हम कुछ ही समय में Kalki Avatar के पूरे कार्यों के बारे में, उनके जीवन के बारे में, उनके रहस्यों पर से क्या हम पर्दा उठा सकते हैं? क्या आज हम इस लायक बन गए हैं? आज है मेरे वीडियो का टॉपिक यही, बने रहिएगा एंड तक। Kalki Avatar जो हर समय हमें देख रहे हैं और देख देख कर मुस्कुरा रहे हैं, कारण उन्हें भी अचंभा हो रहा है कि कैसे कोई मनुष्य इस धरती पर जो कलयुग में है इतनी जल्दी ये दावा कर लेता है कि Kalki Avatar के बारे में उसने सब कुछ ज्ञान प्राप्त कर लिया, क्योंकि भगवान भी अपने रहस्यों को अपने भक्तों को जल्दी बताना नहीं चाहते। जरा सोचिए, आपके जीवन में भी कुछ सीक्रेट्स होंगे, आपके पर्सनल लाइफ होगी। अगर वो पर्सनल लाइफ के सीक्रेट्स लोगों को पता चल जाए, क्या आपको गुस्सा आता है? क्या आपको तकलीफ होती है? क्या आप हर चीज़ सबसे शेयर करना चाहते हैं? तो यही बात Kalki Avatar के साथ भी है और किसी भी देवी देवता के साथ में है। कभी भी भगवान ये नहीं चाहते कि उनके सारी प्लानिंग, उनके सारे सीक्रेट्स भक्तों के सामने उजागर हों, क्योंकि उन्हें भी क्रोध आता है। ऐसा नहीं है कि भगवान है तो उन्हें क्रोध नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? भले वो क्रोध में कोई काम ना करें, लेकिन वो क्रोध तो उनको भी आएगा, उन्हें भी गुस्सा आता है उन भक्तों के ऊपर जो ये दावा कर रहे हैं कल्कि भगवान के हर निर्णय को सबके सामने लाने के लिए। कोशिश यही करनी चाहिए कि आप हर बात में नुक्ताचीनी ना करके, हर बात में Kalki Avatar के टीका टिप्पणी ना करके, बहुत ही प्यार के साथ, स्नेह के साथ Kalki Avatar की बातों को दूसरों तक पहुंचाइए। लेकिन आपकी बातों में जरा भी घमंड नहीं झलकना चाहिए कि मैंने ये कहा, मैंने ये किया, क्योंकि घमंड कभी भी भगवान को पसंद नहीं आता है, चाहे वो किसी का भी घमंड क्यों ना हो। जब हम ये कहते हैं कि मैं ये डेट बता रही हूँ या मैं ये ईयर बता रही हूँ या मैं ये बता रहा हूँ, उसमें मैं में एक अहम झलकता है और ये अहंकार भगवान को, चाहे वो कोई भी देवी देवता हो, पसंद नहीं आता है। तो Kalki Avatar को कैसे पसंद आएगा?
जब वो एक खास मिशन के तहत इस कलयुग में आने वाले हैं, कलयुग के अंत में प्रकट होने वाले हैं, तो कैसे वो चाहेंगे उनके सारे कार्यों के बारे में जल्द से जल्द लोग खुलासा कर दें और लोगों को इसके बारे में अवगत करा दें। क्योंकि अगर सारी चीजें Kalki Avatar के बारे में लोगों को पता चल जाए, भविष्य मालिका में जो बातें लिखी गई हैं, कुछ बातें लोग नहीं बता रहे हैं। जो भी भविष्य मालिका के बारे में दूसरों को बताता है, वार्निंग है, सख्त वार्निंग है महंतों की, जो उड़ीसा में रखा गया है, पुरी के साइड में, पुरी के मंदिर के नज़दीक मठ में जो रखे गए हैं भविष्य मालिका, उसमें कुछ पुस्तकें ऐसी हैं जो सीक्रेट तौर पे आज भी अननोन है, उनके फैक्ट्स आज भी लोगों के सामने आने नहीं दिए जा रहे हैं। सुदर्शन चक्र के बारे में मैंने बताया था कि उसके बारे में कि किस तरह से वो बना है, कैसे वो कार्य करता है, लोगों को नहीं बतलाया जाएगा, सीक्रेट तौर पे रखा गया है। उसी प्रकार भगवान नहीं चाहते कि उनके सारे सीक्रेट्स कॉमन पब्लिक के बीच में, लोगों के बीच में आए। क्यों? क्योंकि उन रहस्यों का पता चलते ही आज का कलयुगी मनुष्य गलत उपयोग करेगा, क्योंकि उसकी बुद्धि पूरी तरह से आज के युग में भ्रष्ट हो गई है। बहुत कम आत्माएं आज इस धरा पर ऐसी बची हैं जो कि अच्छी हैं, नेक कर्म कर रही हैं और अपने अच्छे कार्यों को अंजाम देने के प्रयास में लगी हुई हैं। वरना जहां देखो वहां खून खराबा, अपराध, पाखंड, झूठ और आपराधिक मामले हर तरफ आपको देखने को मिलेंगे। तो ऐसी गलत आत्माओं, ऐसी अधर्मियों, ऐसे पापियों के हाथ क्या कल्कि भगवान भी चाहेंगे कि उनके रहस्यों को उजागर किया जाए या उनके रहस्यों का पता इन अधर्मियों को, पापियों को, नाशियों को पता चल सके? और अगर पता चल जाए तो क्या होगा? बिल्कुल नहीं, बहुत ही गलत कार्य होगा और सृष्टि का संतुलन पूरी तरह से बिगड़ जाएगा। तो कल्कि भगवान को भी क्रोध आता है, उन्हें भी बुरा लगता है, उन्हें भी दुख होता है कि क्यों उनके रहस्यों के पीछे आज का कलयुगी मनुष्य अपने कर्मों को छोड़कर उनके पीछे पड़ गया है। भगवान ने इस कलयुग में हम आत्माओं को क्यों भेजा है? अपने कर्मों को करने के लिए। तो क्यों ना हम अपने कर्मों पर फोकस करें, अपने कर्मों पर ध्यान दें, बशर्ते इसके की बजाय इसके की कि हम कल्कि भगवान के रहस्यों को उजागर करने में लगे हुए हैं। ठीक है, हम कल्कि भगवान की पूजा कर रहे हैं, हम कल्कि भगवान के मैसेज को दूसरों तक पहुंचा रहे हैं, लेकिन ये क्वेश्चन करना कि आज वो कहाँ पर है, क्या कर रहे हैं, माता पिता के संग क्या उठ बैठ रहे हैं, का किस गुरु से वो शिक्षा ले रहे हैं, वो कहाँ पर हैं, वो क्यों नहीं आ रहे हैं, वो कैसे दिखते हैं, वो कैसे कपड़े पहनते हैं, उनका रूप रंग कैसा है, वो कितने वर्ष के हो गए। लाखों करोड़ों क्वेश्चन आज सभी व्यूवर्स के दिमाग में, सभी भक्तों के दिमाग में आ रहे हैं। सभी लोग बहुत ही उत्सुक हैं जानने के लिए। यकीन मानिए, समय समय पर कल्कि भगवान के बारे में जो कल्कि भगवान के सच्चे भक्त होंगे, अपने आप ही कल्कि भगवान अपने बारे में जो भी ज्ञान पहुंचाना चाहेंगे, किसी न किसी माध्यम से उन तक पहुंचा देंगे, ताकि वो जो कार्य करना चाहते हैं कलयुग में उन भक्तों के माध्यम से वो करवा लेंगे। ये कल्कि भगवान ही करवाएंगे, हम लोगों को कुछ करने की जरूरत नहीं है। अगर उनकी इच्छा होगी तो उन भक्त गणों के माध्यम से वो अपने कार्यों को आगे बढ़ा लेंगे, भक्तों को पता भी नहीं चलने देंगे और वो अपना कार्य आगे बढ़ाते रहेंगे। लेकिन हर समय कि वो किस तरह के कपड़े पहनते हैं, क्या उनके शौक हैं, अभी वो कहाँ पर हैं, वो कितने वर्ष के हो गए, इन बातों की जानकारी लेना हम लोगों के लिए अभी उचित नहीं है, ताकि हम अपने कार्यों के पीछे इस प्रकार से हम भटक ना जाएं। जो हमें कार्य दिए गए हैं, कलयुग का मतलब क्या है कि अपने कर्म पूरे करना, और कर्मों के अकॉर्डिंग ही आपको रिवॉर्ड या पनिशमेंट मिलता है, ये तो आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो कल्कि भगवान कहेंगे कि अपने तो कर्म ये लोग कर नहीं रहे हैं, दिन रात 24 घंटे मुझे जानने के लिए मेरे पीछे ये लोग पड़ रहे हैं। जानना अच्छी बात है, भगवान से आप जुड़िए, लेकिन ध्यान के माध्यम से, मेडिटेशन के माध्यम से, शोर मचाकर नहीं, लोगों के अधूरे ज्ञान को लेकर नहीं, बल्कि अपने आत्मज्ञान के द्वारा, सच्चे ज्ञान के द्वारा। और ध्यान लगाइए आंख बंद करके, मैंने कहा ना 5 मिनट ही सही दिन भर में, लेकिन जुड़िए कि हे ईश्वर, आपकी बातें मुझ तक आप पहुंचाइए, चाहे किसी न किसी माध्यम से। लेकिन हर बार क्वेश्चन करना Kalki Avatar से और उन पर संदेह करना, ये आज भी कई व्यूअर कर रहे हैं। कई आजकल आज भी उनके ऊपर गलत आरोप लगाना, उनके ऊपर संदेह करना, अविश्वास करना, ये कल्कि भगवान बिल्कुल नहीं चाहते हैं कि कोई अविश्वास की नज़र से, गलत बयानबाजी से उनके बारे में कुछ भी कहे, क्योंकि भगवान भगवान है। श्रद्धा और विश्वास भक्तों के मन में किस हद तक है, ये हर चीज कल्कि भगवान देख रहे हैं। समय समय पर हर बात को वो आप तक पहुंचाएंगे, यदि सच्चे अर्थों में वो आपको इस काबिल पाएंगे कि आप तक अपने उन बातों को उन्हें पहुंचाना चाहिए। निसंदेह अपने हर भक्त के पास कल्कि भगवान किसी न किसी रूप में पहुंचेंगे और अपनी हर बात भी बताएंगे, अपने कार्यों को भी करवाएंगे। इसलिए बिना समय गंवाए, अभी समय बहुत कम बचा हुआ है, तो बिना समय गवाए अपने कार्यों को अंजाम दीजिए, अपने कर्मों को अंजाम दीजिए, फोकस कीजिए अपने आप पर, अपने आत्मज्ञान को बढ़ाने की कोशिश कीजिए और ध्यान मग्न होइए। पाँच मिनट ही सही, लेकिन ईश्वर से जुड़ने का प्रयत्न कीजिए, बिना किसी क्वेश्चन के, बिना किसी डर भय के, बिना किसी अविश्वास के। Thank you very much for watching my video.